मेरे वतन ये अकीदतें और प्यार तुझ पे निसार कर दूं।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे Pakistaniयों। अभी का जो मेरा वीलॉग है उसका टॉपिक है करप्ट निज़ाम और बेचारे लोग। हकीकत बात यह है कि मैंने अपनी ज़िंदगी में जब से होश संभाला है Pakistan के अंदर रिश्वतस्तानी, मार धाड़, ये मैं हमेशा मैंने देखी है, हमेशा से, आज का नहीं है, हमेशा से है। लेकिन वो ना होने के बराबर थी, बिल्कुल ना होने के। और अगर किसी इलाके में अगर ये पता चल जाता था कि फ़लाँ फ़लाँ शख्स ने रिश्वत खाई है, तो आप यकीन कीजिएगा कि लोग उसके घर का पानी तक नहीं पीते थे। लोग अपने बच्चे उन तक, उनके घरों तक नहीं जाने देते थे। इवन यहाँ तक कि अपने बच्चे उनके बच्चों से खेलने नहीं देते थे कि कहीं हमारे बच्चे भी उनकी तरबियत का असर ना पड़ जाए। बहुत बुरा समझा जाता था, रिश्वत थी लेकिन बहुत बुरा समझा जाता था। यकीन कीजिए कि इवन ज़्यादा दूर की बात नहीं, एटीज़ की भी बात करता हूँ कि इवन जब जनरल ज़िया का दौर था उस वक्त भी बहुत अच्छा सिस्टम चल रहा था। हालांकि हम अफ़गान वार के अंदर थे, जहाँ से अफ़गान वॉर लॉर्ड Pakistan में धड़ाधड़ आ रहे थे। फनेटिक रिलीजियस रिलीजन जो था वो जो Pakistan में कभी कंसेप्ट भी नहीं था, वो इस किस्म का फिरका भी आ रहा था। क्लाशनकोफ कल्चर, नारकोटिक्स, यानी हर किस्म का इस तरह की चीज़ें आ रही थी। लेकिन इवन देन वो करप्शन का वो लेवल नहीं था। लेकिन जब गौर कीजिएगा, जो ही ये शरीफ ख़ानदान, कहने को शरीफ है, बेसिकली ये वही है जो कोठा, अभी ओपनली मैं कहता हूँ ये कोठे की पैदावार है। इनका ताल्लुक ही जो पूरे ख़ानदान का वो है ही इस किस्म की फैमिली से है, जहाँ पे वो अपने आप को बचाने के लिए औरतों का आगे करते हैं या अपनी औरतों को बेचते हैं या अपनी औरतों को ऑफ़र करते हैं। ये हकीकत में ये अभी शर्माने वाली बात नहीं, क्योंकि जो इनकी हरकतें सामने आ चुकी हैं वो ऐसा ही है, सीधी सीधी बात है कि ये जैसे कंजर फैमिली होती है, क्योंकि ये कंजर फैमिली होती है ना जो हीरा मंडी वगैरह में, और इनका घर भी उधर ही था। अब जो कुछ भी आप के सब के सामने है कि NAWAZ SHARIF क्या था, वो लोगों के घरों को तबाह बर्बाद करता रहा।
और उन दूसरे की बीवियों के ऊपर नजर रखता था। शहबाज शरीफ, उसका भी यही हालत था। और आगे जाहिर है अपनी बेटी को जब साथ लेके जाता था इस किस्म के कामों पे, तो बेटी ने भी वही रंग दिखाए और वो क्या करती रही है सबके सामने है। बहरहाल मैं इसको इतनी ज़्यादा डिटेल में नहीं जाना चाहता। मेरे कहने का मतलब है कि जो ही शरीफ खानदान आया, इन्होंने जजेस खरीदना शुरू किए और वो भी जजेस हाई कोर्ट लेवल के जजेस खरीदना शुरू किए ताकि इनकी करप्शन ना पकड़ी जाए। अगर आप सबको जो पुराने जानने वाले हैं, नई जनरेशन को शायद ना पता हो, सबसे पहला केस, प्रूव्ड केस, वो था हुदैबिया पेपर्स का, जो कि कंफर्म्ड कंफर्म्ड या प्रूव्ड केस के जिसके अंदर ये हंड्रेड परसेंट गिल्टी थे, जिसके जो पहली मनी लॉन्ड्रिंग भी उसी में हुई जिसके अंदर इन्होंने लंदन के फ्लैट खरीदे। उसके बाद जनाब वो ज़ाहिर है ये जो बारियां लगी हुई थी, फिर बेनज़ीर की हुकूमत आई और उसके साथ सुबहान अल्लाह जरदारी साहब, सरदारी तो वैसे ही उसका भी ख़ानदान उसी किस्म का करप्ट बेईमान चोर उचक्के, यानी कि उनका कोई किसी किस्म का होता है ना ख़ानदानी कोई इज्जत इज्जतदार नहीं थे ये सारे के सारे वो घटिया किस्म के लोग जिनकी हिस्ट्री भी पुरानी भी ऐसे ही चली आ रही थी। और उसने भी वही काम किया कि प्राइम मिनिस्टर हाउस में उसने अस्तबल बनाए, घोड़ों को मरब्बे खिलाए जा रहे हैं, लोगों को खाना नसीब नहीं है और वो घोड़ों को मरब्बे खिलाता था। और जो इनकम टैक्स था वो ज़ीरो, ये हमारी तो कमाई नहीं है। तो ये इंसान पूछे कि फिर वो घोड़ों को मरब्बे कहाँ से खिला रहे थे, तुम्हारा बाप का पैसा था। इन्होंने मिल के बारी बारी लूटना शुरू किया। यहां तक इन्होंने इतना लूटा इन्होंने कि 90 तक जब जनरल परवेज मुशर्रफ ने टेक ओवर किया, उससे कुछ माह पहले Pakistan ऑलमोस्ट बैंकरप्ट हो चुका था। यानी कि इन दोनों ने, बगैरतों ने, खानदानों ने इतना लूटा और अपने हर अदारे के अंदर इन्होंने अपने बंदे भी फिट किए जो जो इनकी करप्शन को छुपा सकते। अगर आपको याद हो, नई जनरेशन को तो शायद ना पता हो, एक वक्त आया था कि NAWAZ SHARIF पब्लिक में निकला था कि कर्ज उतारो मुल्क संवारो, कर्ज उतारो मुल्क संवारो, मुल्क को बचा लो। लोगों ने यकीन करें बड़ा पैसा दिया, औरतों ने अपने जेवर तक उतार के दिए, लेकिन उसका भी आज तक हिसाब किताब नहीं है। आज तक पता ही नहीं वो पैसा किधर गया जो इसने अरबों में पैसा इकट्ठा किया था। उसके बाद यह है कि ये अपनी मर्जी यानी कि उसने उस वक्त पहली दफ़ा इसने फ़ौज को सही मानों में हाथ डाला था कि फ़ौज को भी एक पंजाब पुलिस बना दिया जाए, जिसमें हमारे एक जनरल भट्ट थे इंजीनियर्स कोर के, जिनको आर्मी चीफ <laughs> ये ये बन, बनाने की इसने कोशिश की। हालांकि यार कुदरती बात होती है, फैक्ट है, all over the world engineers वगैरह इस तरह को कोर्स का कोई भी आर्मी चीफ नहीं बनता। ये होता है कि फाइटिंग कोर्स जो होती है ना, आर्टिलरी, ये जो इन्फेंट्री आर्मर हो गए, और स्पोर्टिंग में सिर्फ एक ही कोर होती है, वो होती है आर्टिलरी। इन तीनों में से कोई ना कोई बनता है।
लेकिन इसने वो काम किया था। अभी बात यह है कि सिलसिला रुका नहीं है, रिश्वत का सिलसिला बढ़ता गया दिन ब दिन, दिन ब दिन। अदारे तबाह होते गए, अदालतें तबाह होती गई, जुडिशरी का अब तो बुरा हाल कर दिया गया। एक सिर्फ वाहिद एक अदारा रह गया था, वो थी Pakistan Army. Army हमेशा से अपनी जो है ना जानों का नजराना पेश करते हैं इस Pakistan के लिए, हमेशा से उनका ऐसा सिलसिला रहा है। कभी करप्शन तो करीब होती भी नहीं है, क्योंकि अगर एक आध गंदा कीड़ा Pakistan Army में कोई करप्शन करे भी ना तो पकड़ा जाता है, उसका कोर्ट मार्शल होता है, वो डिसमिस फ्रॉम सर्विस और जेल भी। इस दफा जो केसेस भी बहुत ज्यादा स्ट्रांग थे, केसेस भी यानी कि कह लें कि अब खरबों के हिसाब से केसेस है, यानी कि ऑलमोस्ट कह लें कि हर चीज लूट ली इन्होंने, ऊपर से कर्जा भी चढ़ा दिया और वो कर्जा भी अवाम दे रहे थे, पिस रहे थे, यानी कि खुद ये बगैरत लोग, इन्होंने सारे प्रॉपर्टियां पैसा शैसा सारा बाहर निकाल दिया। तो अभी केसेस भी इनके ऑलमोस्ट प्रूफ थे, अब इनको बड़ी पावर चाहिए थी। इन्होंने अदालतें तो करते करते थे ना, अभी अदालतों की भी इतनी औकात नहीं थी, एक ही रह गया था अदारा, वो थी Pakistan Army. और उस अदारे के जो सबसे सरबराह है, डीले करेक्टर का बदजात मैं कहूंगा, general Qamar Javed Bajwa, so called chief of the army staff. मैं उसको चीफ नहीं कहता, इस बगैरत इंसान को जिसने हमारा मुल्क, हमारे शहीदों का खून बेचा, he is bloody chief of the army. ये वो घटिया शख्स है जिसको इसने NAWAZ SHARIF ने अपने लिए इस्तेमाल किया। लोग कहते हैं ना कि वो जनाब वो अगर इतना ही ये घटिया था तो Imran Khan इसको एक्सटेंशन क्यों दी, ये क्यों दिया। देखिए आप खुद सोचिए, आप किसी भी शख्स को चोर नहीं कहते उस वक्त तक जब तक वो चोरी करता ना पकड़ा जाए। मुनाफिक उस वक्त तक नहीं कहते जब वो मुनाफिकत करता हुआ ना पकड़ा जाए। एक बेईमान बदकरदार उसी वक्त होगा ना जब वो वो काम करता हुआ पकड़ा जाए। बाजवा ने बड़ा मसीना, मतलब मीसना बन के, मसीना गलत मुंह से निकल गया, यानी कि आप मीसना बन के ये बड़ा अपना टाइम गुजारता रहा और उसके बाद केसेस को इसने चलने भी नहीं दिया। बैक साइड पे अदालतों को, नैब को प्रेशराइज करता रहा कि नहीं, go slow, go slow, go slow, यानी कि टाइम गेन कर रहा था। आप यहां तक इमेजिन कर लें कि राना सनाउल्लाह जो प्रूव्ड नारकोटिक्स का, वो तो पूरी दुनिया में मशहूर है वो बंदा कि he is bloody boss narcotics का। और हनीफ अब्बासी को देख लीजिए ना कि सा-, ये सारे चोर है और उसको तो सजा भी हुई थी। इन्होंने क्या किया कि बाजवा ने अपनी एक्सटेंशन ली, उसके बाद फिर इसने अपना रंग दिखाना शुरू किया। अब बात यह है, याद रखिएगा, मैं ओपनली ये मैं क्लेम करता हूं, मैं आपको कंफर्म बताने लगा हूं पूरे Pakistani ये याद रखना, ये आज की मेरे पास खबर है, आज की कंफर्म न्यूज है।
कि जनरल जो साइफर इंग्लैंड जो अमेरिका से आया था वो आया नहीं था। ये मैं आपको पहले बता दूं, साइफर अमेरिका से आया नहीं था। रादर जब जनरल बाजवा अमेरिका गए और उसके बाद वहां भी उन्होंने बात की, क्योंकि Imran Khan को एक चीट करना बड़ा मुश्किल काम था, तो इन्होंने ड्रामेबाजी करनी थी, इन्होंने कॉन्फिडेंस भी गेन करना था। इन्होंने जनरल बाजवा ने इवन Pakistan के अंदर अमेरिकन जो उनके जनरल वगैरह आते रहे, उनसे मीटिंग करते रहे और उनसे बात करते रहे और उनके ऑफिशियल जो थे उनसे भी बात करते रहे। इन्होंने एक पूरा जो है था ना, एक जाहिर है कि अमेरिकन के साथ तो पेंटागन के साथ तो आर्मी के ताल्लुकात रहते हैं, इन्होंने मिल मिलाप करके एक साइफर वहां से क्रिएट करवाया ताकि लोग, Pakistani लोग बाजवा के ऊपर शक ना कर सकें कि ये बाजवा रजीम चेंज करवा रहा है। बाजवा बाजवा तो मीसा बन के बगैरत इंसान पैसे लूट रहा था, उसका सुसर जिसके कब्र में टांगे हैं, वो बगैरत इंसान भी पैसे गेमें कर रहा था। पूरे का पूरा बाजवा खानदान पैसे दोनों हाथों से संभाले जा रहा था। इन्होंने साइफर वहां से क्रिएट किया। यहाँ पे जरदारी जो था ना, वो तो ऑलरेडी अमेरिकन अफिलिएटेड है, जिसको देखे ना, जो जेल से उसको निकाला था अमेरिकन ने बेनजीर को मरवाने के बाद सीधा उसको प्रेसिडेंट बनाया था, तो वो तो है, कहने को अमेरिकन पिट्ठू है। ये सारे का सारा पूरे मिल के इन्होंने काम किया और उसके बाद फिर गो हेड किया और जरदारी ने सिंध हाउस के अंदर जो भी वो आप तमाम के सामने है। इस वक्त Pakistan के अंदर याद रखिएगा कि जो अगर लॉ की बात कर, की जाए, कोई भी किसी भी एक इलेक्टेड गवर्नमेंट के खिलाफ कोई काम करे तो याद रखिएगा उसके ऊपर हाई ट्रीजन केस चलता है और उसकी सजा भी सजाए मौत है। बाजवा ने इन तमाम पीडीएम को इकट्ठा किया, तमाम को, यानी कि ऑलमोस्ट ये पहले टूट चुके थे, पहले पीडीएम ने बनाई, लेकिन इसने उनको फिर इकट्ठा किया और इनको टीच किया कि कैसे कैसे आपने काम करना है और आपने मुझे पैसे कब और कैसे देने हैं। कितने शर्म और अफसोस और लानत का मकाम है मेरे पाकिस्तानियों। आपका दिल करता है कि जूते उतार के बाजवा और जरदारी के सर के ऊपर सौ मारे और एक गिने। इंडिया के जहाज आते रहे कराची में, लैंड करते रहे। याद रखिएगा कि उसके अंदर पैसा जाता रहा और उसके अंदर बाजवा का शेयर भी जाता रहा। ये है हमारा वो कमीना घटिया तरीन शख्स जिसने मेरी आर्मी का, मेरे शहीदों का नाम खराब किया इसने।
हम अपनी आर्मी के लिए, इज्जत के लिए मर जाते हैं। इस कमीने घटिया शख्स ने मेरी आर्मी के शहीदों का खून बेच दिया। अमेरिका की ख्वाहिश पे इसने मुस्लिम खान को भी छोड़ा। वो जो बकवास की किस अफगानिस्तान के अंदर वो जो हमारी बातचीत चल रही थी, मैंने परसों वो भी बात कंफर्म कर ली थी। अब मैं जो बात कर रहा हूं वो न्यूज़ पे बात कर रहा हूं। ये जितनी गद्दारी, जितना Pakistan में बेड़ा गर्क हुआ है, नुकसान देखिए कि कितने बिलियंस डॉलर का Pakistan को नुकसान हुआ है। ऑलमोस्ट 29 बिलियन का सारा तजारत वगैरह डाल देना, 29 बिलियन डॉलर का नुकसान, और कर्जा कितना चढ़ गया, रुपए की वैल्यू कहाँ गई। इस तमाम का मेन जिम्मेदार, मेन करेक्टर जनरल बाजवा, उसका सुसर जरदारी, NAWAZ SHARIF, शहबाज शरीफ, मरियम, फजलू और ये चंद एक और हवारी, और प्लस जनरल बाजवा के वो लोग जो इस वक्त भी सर्विस में है। मैं ओपनली कहता हूं, इन तमाम के ऊपर गद्दारी का मुकदमा चलना चाहिए आर्टिकल सिक्स के तहत। अदालतें इस वक्त हमारी नहीं हैं, अदालतों में ना तो जजेस के अंदर कोई गैरत है और ये ना ही ये अदालतें हमारी हैं। अदालतों का बहुत एहतराम है अगर अदालतें हों, जजेस का बहुत एहतराम है अगर जजेस हों, इनमें से कोई काम नहीं करेगा। मैं ओपनली Pakistaniयों से कह रहा हूं कि याद रखिएगा कि अभी general Asim Munir, chief of the army staff, जिनको मैं रियल कहता हूं चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, ये जो मौजूदा हमारी कमांड कमांड है, हमने इनका साथ देना है। मैं ये याद रखिएगा, मैं आपको गारंटी के साथ कहता हूं कि इंशाअल्लाह ताला जनरल आसिम मुनीर इन तमाम बगैरतों को अरेस्ट करेंगे और इंशाअल्लाह ताला एक नए सिरे से अवाम के साथ मिलके इस Pakistan को, Pakistan की जुडिशरी को, Pakistan के अदारों को हम रीबिल्ड करेंगे। ये याद रखिएगा और ये हमें बहुत ज़रूरी है। आज की ये वीलॉग मैंने इंफॉर्मेशन अभी मेरे पास आई थी, इस वजह से कुछ मैंने लेट आवर्स बनाई है, तो आई होप कि आप इसको पसंद भी करेंगे। अल्लाह ताला हम सबको Pakistan, Pakistan फ़ौज के साथ, अवाम के साथ जोड़े रखे। आज का वीलॉग इस मोहब्बत के साथ, इस उम्मीद के साथ कि हमारे जनरल आसिम मुनीर इंशाअल्लाह ताला Pakistan के लिए, Pakistan फ़ौज के लिए अच्छा ही करेंगे। पाक फ़ौज जिंदाबाद, Pakistan पाइंदाबाद। अस्सलाम वालेकुम।
मेरे वतन ये अकीदतें और प्यार तुझ पे निसार कर दूं।